हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है IIT JAM Maths के यूट्यूब चैनल पर। आप लोग जानते हैं कि हम पिछले कुछ दिनों से साथ हैं मिलकर शॉर्ट कॉन्सेप्ट्स के जरिए कुछ बहुत बेहतरीन कॉन्सेप्ट्स देख रहे हैं, साथ ही साथ उन पर बेस्ड सवालों को बहुत जल्दी से कैसे किया जाता है वो भी साथ में मिलकर देख रहे हैं। तो आज उसी चीज़ को आगे बढ़ाते हुए हम लोग एक बहुत शानदार चीज़ जिसे कि हम लोग कहते हैं stolz cesaro theorem, या फिर कुछ लोग इसे बोलते हैं stolz cesaro theorem. नाम से ज़्यादा इसका काम हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, उसे देखने की कोशिश करते हैं। ये थ्योरम हमें क्या सिखाती है और किस तरह के सवालों में हमारी ये ज़िंदगी बहुत आसान कर देती है, ये हमें कहती क्या है। यदि आपके पास xn एक रियल सीक्वेंस हो, रियल सीक्वेंस क्या होती है मेरे पास, हम जानते हैं कि सीक्वेंस बेसिकली कुछ और नहीं, हमारे पास फंक्शन होता है from set of all natural number to any non empty set. अगर मेरे पास वो नॉन एम्प्टी सेट जो होता है कोडोमेन रियल नंबर बन जाता है तो सीक्वेंस कहलाती है रियल सीक्वेंस। इसके साथ साथ yn जो सीक्वेंस हो वो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग हो एंड मेरे पास जो सीक्वेंस है वो डाइवर्ज करती हो प्लस इन्फिनिटी पर। इन दोनों चीज़ों के बारे में हमें पता है। स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग का मतलब क्या है कि y1 less than y2 less than y3 इस तरीके से आ रहा हो और ये अपने पास जो सीक्वेंस है वो इन्फिनिटी पर डाइवर्ज कर रही हो, ये हम जानते हैं। तो ऐसी परिस्थिति में हमारे पास जो stolz theorem है वो हमें कहती है कि यदि आपको लिमिट निकालने के लिए पूछा जाए limit n tends to infinity x n by y n, तो आप इसे आसानी से निकाल सकते हो। किसका यूज़ करके? यदि मेरे पास जो लिमिट है n tends to infinity x n plus one minus x n divided by y n plus one minus y n, यदि ये एग्जिस्ट कर जाती है तो हमारे पास ये दोनों के दोनों लिमिट्स बराबर होती हैं। एक बहुत शानदार बात। अब इसका यूज़ करके देखो हमारी ज़िंदगी कैसे आसान होती है। एक सवाल यदि मुझसे पूछ लिया जाए limit n tends to infinity one plus one by root two plus one by root three so on up to one by root n into one by root n. अब यहाँ पर n होता तो हमें कोशीज थ्योरम याद आती, बट यहाँ पर भी हम अगर बात करें stolz theorem की तो वह ज़िंदगी बहुत आसान कर देती है। किस तरीके से? यहाँ पर अगर मैं xn लेकर चलता हूँ क्या, one plus one by root two plus one by root three plus one by root n, ये सीक्वेंस। यहाँ पर मेरे पास xn प्लस वन क्या बनेगा, one plus one by root two plus one by root three plus one by root n plus में one by root of n plus one.
ये दो अपने पास आ जाएगा x n x n plus one. Y n मैं क्या लेकर चलूँ यहाँ पर, वाई एन ध्यान से देखो, हमें एक ऐसी सीक्वेंस चाहिए होती है जो कि स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग हो और डाइवर्ज करे किस पर, प्लस इन्फिनिटी पर। यदि मैं y n equal to root n लेता हूँ तो क्या मेरा काम चल जाता है? बिल्कुल काम चल जाता है। एक ऐसी सीक्वेंस जो स्ट्रिक्टली इंक्रीज करती है, इनपुट बढ़ाओगे तो आउटपुट बढ़ता चला जाएगा, एंड साथ ही साथ ये डाइवर्ज भी करती है प्लस इन्फिनिटी पर। अब यहाँ पर यदि आप वाई एन प्लस वन निकालते हो तो क्या बनता है, रूट एन प्लस वन। यानी कि यदि आपसे यहाँ पर पूछा जाए ये क्या बनने वाला है, ये आपके पास एक्स एन है, ये आपके पास वाई एन है, तो अगर यहाँ पर ये लिमिट जो हमारी limit n tends to infinity x n plus one minus x n divided by y n plus one minus y n यदि एग्जिस्ट कर जाती है तो अपना सवाल का जवाब हमें मिल जाएगा। अब इसे देखो, यदि मैं एक्स एन प्लस वन में से एक्स एन माइनस करता हूँ तो क्या बचता है मेरे पास, one by root of n plus one numerator में बचेगा। डिनोमिनेटर में क्या बचेगा, square root of n plus one minus root n. जैसे ही मेरे पास स्क्वायर रूट्स आते हैं तो मुझे याद आता है rationalisation, root n plus one नीचे है, अब मैं square root n plus one plus root n से मल्टीप्लाई करता हूँ, square root n plus one plus root n से डिवाइड करते हैं तो क्या मिलेगा, नीचे a plus b into a plus a minus b, a square minus b square, यानी कि n plus one minus n ये बन जाएगा और ऊपर आ जाएगा square root of n plus one plus root n. ये कैंसिल होता है, हमारे पास ये बराबर आएगा limit n tends to infinity square root of n plus one plus root n divide by root n plus one के। अब यहाँ से तो चीज़ें बहुत आसान हो जाती हैं। यदि आप n की पावर वन बाय टू यहाँ पर कॉमन लेते हो ऊपर से, तो हमारे पास क्या कहानी बन जाती है, हमारे पास क्या बन जाएगा ये, ये हमारे पास बन जाता है limit n tends to infinity square root of n plus one हमारे पास आया है, साथ ही साथ प्लस में root n divided by root of n plus one. N की power one by two common लोगे, हालांकि इसे निकालने का आसान तरीका हमारे पास होता है, बट अगर मैं इन जनरल भी बात करूं तो मेरे पास ये क्या बनेगा, square root of one plus one by n plus में वन डिवाइडेड बाय एन की power one by two square root of one plus one by n. ये कैंसिल हुआ, एन इन्फिनिटी पर गया तो वन बाय एन जीरो पर गया, वन बाय एन जीरो पर गया, ऊपर बना मेरे पास one plus one equal to two, यानी कि ये लिमिट जो मेरे पास निकल कर आई वो क्या बन जाएगी, इक्वल टू टू हमारे पास लिमिट आ रही होगी। बहुत शानदार। अब एक सवाल इस पर थोड़ा सा और बेहतर करने की कोशिश करते हैं। यदि हमें दे दिया जाए, हमें निकालना है कि limit n tends to infinity one by pi to the power n plus e to the power n raise to power one by n into one plus one by two plus one by n divided by log n to the base e. ये लिमिट मेरे पास क्या आएगी? ऑप्शन ए आपके पास है one by pi, option B आपके पास है two by pi, option C है three by pi and option D है फोर बाय पाई। इस सवाल को आपको ट्राई करना है। इसके लिए हिंट क्या है? आप लोग जानते हो यहाँ पर तो आपको लगाने के बाद Stolz theorem चीज़ें बहुत आसानी से नज़र आएंगी। अब इस सीक्वेंस को आप कैसे देखोगे? इस सीक्वेंस को देखने के लिए आपको छोटी सी बात याद आनी चाहिए, क्या? कि मेरे पास जो limit n tends to infinity a की पावर n होता है वो ज़ीरो के पास जाता है अगर मेरे पास a माइनस वन से वन के बीच में हो। इसका यूज़ कर कर आप यहाँ पर जवाब निकालने की कोशिश करना और मुझे पता है कि आप जवाब निकाल लोगे। सो ये अपने पास होती है Stolz theorem, जो कि हमें काफ़ी शानदार बात बताती है। आई होप कि आपको Stolz theorem अगर कहीं पर भी आवश्यकता हुई तो आप उसे लगाने के लिए अब से हमेशा याद रखा करोगे। सो, आज के लिए हमारा यही एक कॉन्सेप्ट था Stolz theorem, जो कि काफ़ी शानदार होती है। आई होप आपको बातें क्लियर हुई होंगी। अगर कहीं पर कोई दिक्कत आती है तो आप नीचे कमेंट कर कर वहाँ पर आसानी से जो भी दिक्कत है उसे लिख सकते हो। कोशिश करेंगे कि उस दिक्कत को जितना जल्दी हो सके दूर किया जा सके। तो आज के लिए हम बातों को यहीं पर रोकते हैं। Thank you very much. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, साथ में दोस्तों के साथ शेयर तो कर देना, आपकी मुझे पता है कि आप लोग वो कर देते हैं, ठीक है। सो दोस्तों के साथ शेयर कर देना। और लग रहा है कि नहीं कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट हैं जो कि आगे चलकर आपको जानने की आवश्यकता है तो उन पर भी वीडियो आपको मिल जाएगी जल्द ही, तो उनको जस्ट कमेंट में बता देना कि जिसमें ज़्यादा दिक्कत आती है उस पर पहले बात कर लेंगे। सो इसी उम्मीद के साथ नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, चीज़ों को थोड़ा और बेहतर करेंगे, कुछ और नए शॉर्ट कॉन्सेप्ट और उस पर बेस्ड फटाफट अपने पास जो सवाल किए जा सकते हैं उन्हें देखेंगे और बातों को आगे लेकर चलेंगे। So thank you very much again and happy learning to everyone.